सती, Kumaon ki Mitti से जुड़ी शिवानी यानी गौरा पंत की लिखी कहानी, कालिंदी बडोला की जुबानी। Sati, a masterpiece written by Shivani, narrated as an audio story by Kalindi Badola. Kalindi Badola heart to art में आपका स्वागत है। आज यहाँ कालिंदी के किताब खाने से मैं निकाल कर लाई हूँ शिवानी की कहानी। शिवानी जिनका दरअसल नाम था गौरा पंत, वो कुमाऊं उत्तराखंड को बिलोंग करती थी और अक्टूबर 1923 में इंटरेस्टिंगली सौराष्ट्र गुजरात में उनका जन्म हुआ था और पूरे देश भर में काफ़ी इधर उधर घूमना उनका हुआ क्योंकि उनके पिता की नौकरी इस तरीके की थी। वो ओरछा में भी रहीं तो उसके बाद शांति निकेतन में नौ साल उन्होंने पढ़ाई करी, बंगाल शांति निकेतन में। शिवानी जो इतनी बड़ी उपन्यासकार और कहानीकार मानी गई हैं, उनको भारत सरकार ने 1982 में पद्मश्री से भी नवाजा था। अब शिवानी की कहानियों की एक जो बहुत बड़ी खासियत मानी जाती है वो ये है कि कुमाऊं की संस्कृति उनमें बहुत झलकती है। लेकिन इसी बात पर शिवानी ने बड़ी इंटरेस्टिंग बात लिखी है अपनी ही भूमिका में। वो कहती हैं, यदि मेरी कहानियों में, मेरे उपन्यासों में कुमाऊं के प्रति मेरे मोह का स्वर रह रहकर मुखर हो उठता है तो मुझे आश्चर्य नहीं होता, किंतु मेरे आलोचकों की दृष्टि में मेरा यही सबसे बड़ा दोष है। तो जहाँ तक आप जिस एरिया को बिलोंग करते हैं वहाँ के शब्दों का आपका अपनी भाषा में इस्तेमाल करना कितनी कॉमन सी बात है ना, मेरे आपके किसी के साथ भी हो सकती है। अब देखिए, मैं गढ़वाल उत्तराखंड से हूँ और मेरे पेरेंट्स ने पूरी ज़िंदगी मेरे साथ गढ़वाली में बात करी, तो बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिनको मैं आज तक हिंदी और अंग्रेज़ी में भी ले ही आती हूँ। अब आप मुझे कोई ख़राब चाय पिला के देखिए जिसमें दूध और पानी का और चाय पत्ती का मेल ठीक ना हो, कम हो, तो बस मेरे मुंह से एक ही शब्द निकलेगा, घलतना। अब घलतना शब्द मेरे सारे दोस्तों को भी पता चल चुका है। कोई भी ख़राब चाय हम पी रहे होते हैं साथ में बैठ के तो सबके मुंह से निकलता है, अरे क्या घलतना चाय है, क्योंकि इस शब्द का कोई पर्यायवाची, कोई सिनोनिम मुझे किसी और भाषा में समझ ही नहीं आता। और ये होता है, जो भाषा आपके अंदर आत्मसात हो चुकी है उसके कुछ शब्द तो आपके you know बाकी सारे भाषाओं में भी कैरी ओवर हो जाते हैं, और वही शिवानी की कहानियों में भी होता है। लेकिन मेरे लिए जो उनकी सबसे इंटरेस्टिंग बात है उनकी कहानियों की, वो ये है कि वो जिस तरीके से कैरेक्टर्स को डिस्क्राइब करती हैं, पात्रों को, किरदारों को जिस तरीके का वो विवरण देती हैं, तो आपकी आंखों के सामने एक अच्छी खासी तस्वीर उभर आती है। और यही कुछ होने वाला है इनकी अगली कहानी में, जिसका नाम है सती।
शिवानी की लिखी कहानी सती। अब आप परेशान मत हो जाइएगा, मैं सती प्रथा पर कोई प्रवचन नहीं देने वाली हूँ, शिवानी ने भी नहीं दिया है। बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है और आपको पसंद ज़रूर आएगी। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले ऑफ कोर्स मैं आपको याद दिला दूं, अगर आप youtube पर मुझे सुन रहे हैं तो SUBSCRIBE पर क्लिक ज़रूर कीजिए, bell icon को प्रेस ज़रूर कीजिए ताकि आपको आगे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। यहाँ पर हमारी अगर स्टोरी टेलिंग की कम्युनिटी बननी है तो एक एक सब्सक्रिप्शन मेरे लिए बहुत मायने रखता है। और Facebook पर मेरा पेज है Kalindi Badola, K A L I N D I B A D O L A. Instagram पर मेरी आईडी है कालिंदी डॉट बडोला। तो प्लीज़ LIKE करिए, FOLLOW करिए, आगे शेयर करिए ताकि हम इसी तरीके से एक audio story के बाद दूसरी audio story एक दूसरे के साथ शेयर कर पाएँ। गाड़ी ठसा ठस भरी थी। स्टेशन पर तीर्थ यात्रियों का उफान सा उमड़ रहा था। एक तो माघ की पुण्यतिथि में अर्धकुंभी का मेला, उस पर प्रयाग का स्टेशन। मैंने रिजर्वेशन स्लिप में अपना नाम ढूंढा और बड़ी तसल्ली से अन्य तीन नामों की सूची देखी। चलिए, तीनों महिलाएं ही थीं। पुरुष सहयात्रियों के नासिका गर्जन से तो छुट्टी मिली। दो महिलाएं आ चुकी थीं, तीसरी मैं थी और चौथी अभी आई नहीं थी। मैं एक ही दिन के लिए बाहर जा रही थी, इसी से एक छोटा बटुआ साथ में था। आसपास बिखरे दोनों महिलाओं के भारी भरकम सूटकेस, स्टील के बक्से और मेरू पर्वत से ऊंचे ठसे कसे हॉलडॉल देखकर मैंने अपने को बहुत हल्का फुल्का अनुभव किया। वैसे भी मैं सोचती हूं, बक्सा होलडोलहीन यात्रा में जो सुख है वो अन्य किसी में नहीं। चटपट चढ़े और खटखट उतर गए। न कुलियों की हथेली पर धरे द्रव्य को अवज्ञापूर्ण दृष्टि से देखकर ये क्या दे रही हैं साहब का भय, न सहयात्रियों के उपालंभ की चिंता। मेरे साथ की महाराष्ट्रन महिला ने अपने बृहदाकार स्टील के बक्से एक के ऊपर एक चुनकर पिरामिड जैसे सजा दिए थे। लगता था वो प्रत्येक वस्तु के लिए स्थान और प्रत्येक स्थान के लिए वस्तु की उपादेयता में विश्वास रखती हैं। वो स्वयं बड़ी शालीनता से लेटकर एक सीध में दो तकिए लगाए एक मराठी पत्रिका पढ़ने में तल्लीन थी। दूसरी पंजाबी महिला के पास एक सूटकेस, टोकरी और बिस्तरा ही था, पर तीनों बेतरतीबी से बिखरे हुए पड़े थे। उनका एक सुराहीदान, जिसकी एक टांग अधिकांश सुराहीदानों की भांति कुछ छोटी थी, बार बार लुढ़क कर उनको परेशान किए जा रहा था।
वे बेचारी चश्मा उतार कर रखती, हाथ की जासूसी अंग्रेज़ी पुस्तक, जिसे पढ़ने में उन्हें पर्याप्त रस आ रहा था, औंधी कर बर्थ पर टिकाती। छुंझलाकर सुराहीदान ठिकाने से लगाकर जैसे ही हाथ की पुस्तक में रस की डुबकी लगाती कि सुराहीदान फिर लुढ़क जाता। मुझे उनकी उलझन देखकर बड़ी हँसी आ रही थी। वैसे मैं उनकी परेशानी काफ़ी हद तक दूर कर सकती थी, क्योंकि सुराहीदान मेरे पास ही धरा था। मैं उसकी लंगड़ी टांग को अपनी बर्ड से टिकाकर लुढ़कने से रोक सकती थी। पर सुराही को ऐसी बेतुकी काठ की सवारी में साथ लेकर चलने वालों से मुझे कभी सहानुभूति नहीं रहती। पंजाबी महिला संभवतः किसी मीटिंग में भाग लेने जा रही थी, क्योंकि उनके साथ एक मोटी सी फ़ाइल भी चल रही थी, जिसे खोल के वे बीच बीच में हिल हिल कर कुछ आंकड़ों को पहाड़ों की तरह रटने लगती और फिर बंद करके उपन्यास पढ़ने लगती। उनकी सलवार, कमीज, दुपट्टा, यहाँ तक कि रुमाल भी खद्दर का था। और शायद उसी के संघर्ष से उनकी लाल नाक का सिरा और भी अबीरी लग रहा था। उनके चेहरे पर रौब था, किंतु लावण्य नहीं। रंग गोरा था, किंतु खाल में हाथ की बुनी खादी का सा खुरदरापन था। ठुड्डी पर एक बड़े से तिल पर दो तीन लंबे बाल लटक रहे थे, जिन्हें वे उंगली में लपेटती छल्ले सा घुमा रही थीं। या वे प्रौढ़ा कुमारी थीं या फिर विधवा, क्योंकि चेहरे पर एक अजीब रीतापन था। जीवन के उल्लास की एक आध रेखा मुझे ढूँढने से भी नहीं मिली। जासूसी पुस्तक को थामने वाले उनके हाथों की बनावट मर्दानी और पकड़ मज़बूत थी। ये वे हाथ हो ही नहीं सकते, मैं मन में सोच रही थी, जो बच्चों को मीठी लोरी की थपकने देकर सुलाते थे। पति की कमीज में बटन टाकते हैं या चिमटा संसी पकड़ते हैं। ये वे हाथ नहीं हैं जिनकी हस्तरेखाओं को उनकी कर्म रेखाएँ धूल कालिक की दरारों से मलिन कर देती हैं। मेरा अनुमान ठीक था। स्वयं ही उन्होंने अपना परिचय दे दिया। वे पंजाब की एक विस्थापित स्त्रियों के लिए बनाए गए आश्रम की संचालिका थीं। हाल ही में विदेश से लौटी थीं और लखनऊ की किसी समाज कल्याण गोष्ठी में भाग लेने जा रही थीं। समाज सेविकाओं में उनका नाम अग्रणी था। महाराष्ट्रियन महिला के परिचय का कोई प्रश्न ही नहीं उठता था। उस स्वल्प भाषणी सुंदरी प्रौढ़ा ने हम में से किसी को भी मैत्री का हाथ बढ़ाकर प्रोत्साहित नहीं किया। हाथ की मराठी पत्रिका को पढ़ती वे कभी स्वयं ही मुस्कुराती और कभी गहरी उदासी से गर्दन मोड़ ले रही थी। स्पष्ट था कि किसी कुशल मराठी कथा लेखक की सिद्ध कलम का जादू उन्हें कठपुतली सा नचा रहा था।
वे हमारे डब्बे में होकर भी नहीं थी। उनके गोरे रंग पर उनकी लाल शोलापुरी साड़ी लपटे सी मार रही थी। गोल परिपाटी से बांधा गया जूड़ा एड़ी चुंबी केशराशि के मूलधन का परिचय दे रहा था। कानों में सात मोतियों के वर्तुलाकार कर्णफूल थे और गले में दोहरी लड़का मंगलसूत्र, जिसे वे अभ्यासवश बार बार दांतों में दबा ले रही थी। उनके सामान पर संभवतः उनके पति के नाम का लेबल लगा था, मेजर जनरल वनोलकर। और वे वास्तव में थी भी मेजर जनरल की पत्नी होने योग्य। पूरे चेहरे में दोनों आँखें ही सबसे ज्वलंत आभूषण थीं। वे कुछ भी नहीं बोल रही थीं, पर वे बड़ी बड़ी आँखें निरंतर हंसती, मुस्कुराती, परिचय देती, मज़ाक उड़ाती जा रही थीं। कभी वे मुझे देखती, कभी वो उस पंजाबी महिला को, पर आँखें चार होते ही बड़ी अवज्ञा से दृष्टि फेर कर मंगलसूत्र दांतों में दबा पत्रिका पढ़ने लगती। गाड़ी ने सीटी दी और ठीक इसी समय हमारे साथ की चौथी महिला ने डिब्बे में प्रवेश किया। गाड़ी मानो उन्हीं के लिए रुकी थी। डांट डपट की फुपकारें छोड़ती गाड़ी चली और उसी धक्के के साथ वे महिला फद्द से सीट पर लुढ़क पड़ी। उनके हाथ में बेत की बनी एक छोटी सी टोकरी थी और कांख में चौकोर बटुआ दबा था। उफ, लगता था गाड़ी छूट ही जाएगी। बाप रे बाप, कैसी दौड़ लगानी पड़ी। मैं उन्हें देखती ही रह गई। समाज सेविका ने जासूसी उपन्यास बंद कर दिया। मराठी मोनालिसा ने चश्मा उतार कर हाथ में ले लिया और बैठ गई। हम तीनों की ही दृष्टि उस चौथी पर आकर आबद्ध हो गई। दोष हमारा नहीं था, वो चीज़ ही देखने लायक थी। हमारा घूरना उन्होंने भांप लिया। केम बेन, बहुत लंबी हो ना मैं? वो हँसी। छह फुट साढ़े दस इंच टू बी एग्जैक्ट, शायद भारत की सबसे लंबी नारी। चलिए, ये अच्छा है कि इस डब्बे में आज हम चारों महिलाएँ ही हैं, नहीं तो मोए पुरुष भी मुझे घूरते। फिर वे दनादन हमारा इंटरव्यू लेने लगी। पहला प्रहार मुझ पर हुआ। समाज सेविका ने ठक ठक कर दो तीन रूखे उत्तरों में चांटे धर दिए। महाराष्ट्रियन महिला ने हिंदी नहीं जानती कहकर पीठ फेर ली और उस महिला ने त्रुटिहीन अंग्रेज़ी का धारा प्रवाह भाषण झाड़ दिया। मुझे मदालसा कहते हैं, मदालसा सिंघाड़िया, कल ही प्रिटोरिया से आई हूँ अपने पति की मृत देह लेने। मैं चौंक गई। समाज सेविका ने अपने रूखे व्यवहार पर लज्जित होकर चट आगे बढ़ उसके दोनों हाथ थाम लिए। अरे राम राम, कोई दुर्घटना हो गई थी क्या? उन्होंने बड़े दर्द से पूछा।
मदालसा की वेशभूषा में सद्य वैधव्य का कहीं कोई चिन्ह नहीं था। वे लंबी होने पर भी पठानिन सी गठे कसे शरीर की लावण्यमयी गतियौवना थीं। उनके बाल किसी दामी सलोन में कटे सवरे लग रहे थे। अपनी धानी रेशमी साड़ी को वे हाफ़ पैंट की भांति ऊपर चढ़ा, दोनों पैरों की पालथी मार आराम से जम गई। असल में पिछले वर्ष एक पर्वतारोही दल के साथ मेरे पति भारत आए थे। वहीं एक एवलांच बर्फ़ के तूफ़ान के नीचे दबकर उनकी मृत्यु हो गई। तो क्या मृतदेह अब मिली? मैंने पूछा। हाँ, भारत सरकार ने मुझे सूचित किया तो मैं भागती आई। बर्फ़ में दबी देह सुना है ज्यों की त्यों मिली है। मेरे बुने स्वेटर का जिसे उन्होंने पहना था, एक फंदा भी नहीं टूटा। मृत पति की स्मृति ने उन्हें भाव विभोर कर दिया। बटुए से मर्दाना रुमाल निकाल के वे कभी आँखें पोंछने लगी, कभी अपनी शूर्पणखा सी लंबी नाक। बेचारी करती भी क्या? कोई भी जनाना रुमाल उस नाक का अस्तित्व नहीं संभाल सकता था। अचानक हम तीनों को बेचारी मदालसा का एक वर्ष पुराना वैधव्य एकदम ताज़ा लगने लगा। तो क्या अब आप अपने हस्बैंड का डेड बॉडी लेकर प्रिटोरिया फ्लाई करेंगी? महाराष्ट्रन महिला ने पूछा। नहीं बेन, मदालसा सीट पर लेट गई। तो लगा एक लंबे खजूर का कटा पेड़ दह गया। एक लंबी सांस खींचकर उन्होंने कहा, मैं असल में सती होने भारत आई हूँ। हम तीनों को एक साथ अपने उस उत्तर का क्लोरोफॉर्म सुंघा सती ने एकदम आँखें मूंद ली, जैसे वो चाह रही थी कि अब हम उन्हें शांति से पड़े रहने दें। ऐसा भी भला किसी ने सुना था इस युग में? स्पष्ट उच्चारण में अंग्रेज़ी बोलने वाली छह फुट साढ़े दस इंच की एक काया कल बर्फ़ में दबी पति की एक साल बासी लाश को छाती से लगा, जल भुनकर राख हो जाएगी। नहीं, आपको ऐसी मूर्खता करने का कोई अधिकार नहीं है। एक अपराध है क्या आप ये नहीं जानती? खादीधारी महिला उठकर मदालसा के सिरहाने बैठी। ऐसे गंभीर भाषण की गोलाबारी झाड़ने लगी जैसे चिता सचमुच प्रज्वलित हो चुकी है और सती लपटों में कूदने को तत्पर है। भावावेश के दुर्बल क्षणों में नारी कभी बड़ा बचपना कर बैठती है, इसका मुझे व्यापक अनुभव है। अभी हाल ही में मेरे आश्रम की दो युवतियाँ ऐसी मूर्खता कर बैठी। मुझे ही देखिए, भारत विभाजन के समय मेरे पति की हत्या कर दी गई।
पर मैं क्या सती हो गई? सिली सेंटिमेंट। यदि मैं भी उस दिन आपकी भांति सती हो जाती तो आज ये देह दीन दुखियों के काम आ सकती थी। पहले मॉडल जेल की अध्यक्षा रही और अब गिरी बहनों के आश्रम की देखरेख करती हूँ। ना बेन, ना, मदालसा ने करवट बदली। मैं तो सती होने ही भारत आई हूँ। हाय मेरा नील रतन, नीलू डार्लिंग, कहकर वो फिर मर्दाने रुमाल में मुंह छिपाकर सिसकने लगी। आप चाहे तो मैं आपके साथ चल सकती हूँ। आपके पति के अंतिम संस्कार में सहायता कर आपको अपने आश्रम ले चलूंगी। समाज सेविका ने अपने उदार प्रस्ताव का चुग्गा डालकर मदालसा को रिझाने की चेष्टा की। मदालसा बड़ी उदासी से हंसी। धन्यवाद बेन, पर ब्रह्मा भी अब मुझे अपने निश्चय से नहीं डिगा सकते। ये रोग हमारे खानदान में चला आया है। मेरी परनानी तो राजा राममोहन राय और सर विलियम बेंटिंक को भी घिस्सा देकर सती हो गई थी। और नानी के लिए तो लोग कहते हैं कि नाना जी की मृत देह गोद में लेकर चिता में बैठते ही स्वयं चिता धू धू कर जल उठी थी। फिर मेरी मां और अब मैं। खैर हटाइए भी, पता नहीं किस धुन में आकर आप लोगों से कह गई। I should not have told you, मुझे आपसे नहीं कहना चाहिए था। चलिए हाथ मुंह धोकर खाना खा लिया जाए। क्यों, क्या ख्याल है? उन्होंने अपनी कदली स्तंभ जैसी जंघाओं पर दोनों हाथों से त्रिताल का टुकड़ा सा बजाया। हम तीनों को एक बार फिर आश्चर्य उदधि में गोता लगाने को छोड़ वे टोकरी से एक स्वच्छ तौलिया साबुन निकालकर गुसल खाने में घुस गईं। उनके जाते ही हम तीनों परम मैत्री की डोर में गुथ गए। अजीब औरत है, क्या आप सोचती हैं सचमुच सती होने जा रही है? मैंने महाराष्ट्रन महिला से पूछा। हम देखिए, मरने वाला कभी ढिंडोरा पीट कर नहीं मरता, वो हंसकर बोली। हमको तो इसका ये स्क्रू ढीला लगता है। उन्होंने अपने माथे की ओर उंगली घुमाई। इस जमाने में ऐसे सती फती कोई नहीं होती। क्षमा कीजिएगा, खादीधारी महिला बड़ी गंभीरता से बोली। मुझे औरतों का अनुभव आप दोनों से अधिक है। ऐसी भावुक प्रकृति की भोली औरतों को चेहरा देखते ही पहचान लेती हूं। आंखें नहीं देखी आपने? कितना निष्पाप, पवित्र और उदार हैं। मुझे पक्का विश्वास है कि पति की मृतदेह देखते ही ये वही मूर्खता कर बैठेगी जिसका ये खुलेआम ऐलान कर रही है।
लगता है मुझे अपना प्रोग्राम कैंसिल कर इसके साथ जाकर पुलिस को खबर देनी होगी, तभी इसे बचाया जा सकता है। इतने में ही मदालसा हाथ मुंह धोकर ताजा चेहरा लेकर आ गई। मेलगाड़ी वन, ग्राम, नदी, नाले, पुल कूदती फांती सर्राटे से भागी जा रही थी। मदालसा ने अपनी टोकरी खोलकर नाश्ता दान निकाल लिया। अब जैसे खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ता है, ऐसे ही एक यात्री को खाते देख दूसरे सहयात्री को भी भूख लगी आती है। क्षण भर में सती प्रथा पर चल रही बहस कपूर धुएं की भांति उड़ गई और चटाचट नाश्तेदान खुलने लगे। आइए ना, एक साथ बैठकर खाया जाए, मदालसा ने कहा और बड़े यत्न से स्वच्छ नैपकिन बिछा छोटे छोटे स्टील के कटोरदान सजाने लगी। धन्यवाद, मैंने कहा, पर हमारे साथ भी तो खाना है, इसे कौन खाएगा? वाह जी वाह, उसे हम खाएंगे। ईश्वर ने ये छह फुट साढ़े दस इंच दुर्ग आखिर बनाया किस लिए है? उनकी भुवन मोहिनी हंसी ने हमें पराजित कर दिया। वैसे भी हम तीनों ने एक दूसरी को काक दृष्टि से सती के घृत पकवान को आंखों ही आंखों में घूरते चखते पकड़ ही लिया था। सुनहरी मोयनदार कचौड़ियां थीं, मसालों की गहरी परत में डूबी सब्जियां थीं, रायता था, चटनी थी और थे ठांस ठांस कर बांधे गए मेवा जड़े बूंदी के लड्डू। ये तो सफर का खाना नहीं, अच्छा खासा विवाह भोज है। समाज सेविका की आंखों से लार टपक रही थी। बड़ा हैवी खाना लेकर चली हैं आप, उन्होंने कहा और कचौड़ियों पर टूट पड़ी। हम तीनों के पास भारतीय रेल यात्रियों के साथ युग युगांतर से चली आ रही वही पूरी तरकारी और आम के अचार की फांकें थी। अपना खाना खाया ही किसने? मदालसा के स्वादिष्ट भोजन को चटकारे ले लेकर हम तीनों ने साफ कर दिया। उधर वे अकेली ही हम तीनों के नाश्ते दानों को जीभ से चाट गई। विधाता ने सचमुच ही उनके शरीर के दुर्ग में असीम गोला बारूद भरने के लिए अनेक कोष्ठ प्रकोष्ठों की रचना की थी। महातृप्ति के कई तार और मंद्र सप्तक के डकार लेकर हाथ मुंह धो मदालसा ने टोकरी में से एक मस्जिद के गुंबद के आकार का पानदान निकाला। ये मेरे नीलू ने मुझे बगदाद से लाकर भेंट किया था। उसे पान बेहद पसंद थे ना, इसी से एक ढोली मघई पान और ये पानदान लेकर ही कल मैं चिता में उतरूंगी। इसी शहीदाना अदा से हम तीनों को घायल कर उन्होंने केवड़ा, इलायची और मैनपुरी सुपारी से ठसा बीड़ा हम तीनों को थमाया। सती प्रथा पर फिर जोरदार बहस छिड़ गई।
हाय मेरे अंतिम सफ़र की प्यारी साथिनों, तुम अब हमें नहीं रोक सकती। मदालसा लेट गई और बड़ी सधी आवाज़ में गाने लगी। न जानियो जानकी नाथे सवारे शू थवानु छे। समझी इसका अर्थ? उन्होंने हंसकर मुझसे पूछा। जानकी नाथ भी ये नहीं जान सके कि सुबह क्या होगा। अब मुझे लगता है उस गुजराती पद की व्याख्या उन्होंने संभवतः हमारे ही हित में की थी। चलो जी, अब सो जाओ सब। आज इस पृथ्वी पर मेरी ये अंतिम निद्रा है बहन, बहस व्यर्थ है। चलो गुड नाइट और बहुत प्यारे प्यारे सपने दिखे तुम तीनों को। सचमुच ही उसकी शुभकामनाओं ने जादू का असर किया। ऐसी नींद तो पहले कभी आई ही नहीं थी। और सपने? कभी लगता जगमगाते आभूषणों के ढेर में गोते खा रही हूँ। हीरे के हारों से गर्दन टूटी जा रही है। बाजूबंद अंगूठियों के भार से हड्डियाँ खिसकी जा रही हैं। और साड़ियाँ? क्या क्या रंग हैं, कैसा चिकना रेशम। साड़ियों के विशाल उदधि में रंगीन कीमती साड़ियों की तरंगें रह रह के उठ रही हैं। इससे प्यारे सपने और क्या दिख सकते थे? पर सपनों का अंत भी समुद्र के ज्वार भाटे की भांति ही हुआ। वास्तविकता की अंतिम तरंग ने पटाख से हम तीनों को धोबी पछाड़ दी। आँखें खोली तो सती गायब थी। हाय मेरा स्टील का बक्सा! मिसेस वनोलकर बर्थ से उतरते ही लड़खड़ा गईं। उसमें तो मेरे विवाह का जड़ाऊ सेट था। उनका गला भर्रा गया। लगता है वो सती की बच्ची हमें कुछ विष खिला गई। सिर फटा जा रहा है। हाँ ठीक ही तो कह रही थी। मुझे कोई जैसे सावन के झूले की ऊँची ऊँची पींगे दे रहा था। पूरा डब्बा गोल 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 घूम रहा था। पंखे के चारों ओर बल्ब बल्ब के चारों ओर छत और छत के इर्द गिर्द कई रेशमी साड़ियाँ और भारी भारी आभूषण पहने स्वयं मैं लट्टू सी घूम रही थी। कभी जी में आ रहा था ज़ोर ज़ोर से हंसूं, कभी दहाड़े मार कर रोने को तड़प रही थी। बहुत पहले एक बार भाभी ने भाँग खिलाकर ऐसी ही व्यवस्था कर दी थी। सुना गया है कुकुर मुत्तों को पीसकर बनाया गया विष भी ऐसे ही मीठे सपने दिखाता है। उनके खाते ही गहरी नींद आ जाती है जो कभी कभी दिनों तक नहीं टूटती। मीठे सपने दिखा सजग मनुष्य को अर्धविक्षिप्त सा कर देने वाला ये अवश्य वही विष होगा। समाज सेविका दोनों हाथों से सिर थामे बिलख रही थी। हाय हाय, मैं तो लुट गई, मेरे सूटकेस में आश्रम का दस हज़ार रुपया था। और मैं सहसा गोल गोल घूमते रेल के डिब्बे में गोल घूमते मेरे दिमाग ने मुझे सूचित किया, बटुआ ले गई है तुम्हारा, बटुआ।
और ले भी क्या जाती, सामान तो कुछ था नहीं, पचपन रुपए और एक फर्स्ट क्लास का वापसी टिकट। सती की चिता में मैं यही सामान्य सी घृताहुति दे पाई। चेन खींचकर गाड़ी रोकी गई। सचमुच ही समाज सेविका को पुलिस को खबर देनी पड़ी, पर सती को बचाने के लिए नहीं, पकड़वाने के लिए। वो मिल जाती तो शायद हम तीनों स्वयं उसकी चिता चुनकर उसको उस चिता में झोंक देती। पर कहना व्यर्थ है, आज तक पुलिस उस सती मैया के फूल नहीं चुन पाई। तो Kalindi Badola heart to art में आज मेरी कहानी थी शिवानी की लिखी हुई सती नाम की। अब जब कहानी शुरू हुई थी तो पता नहीं चल रहा था कहाँ से कहाँ जाने वाली है। रेलगाड़ी में बैठ के हिचकोले तो खा रहे थे हम सबने, जिन्होंने रेलगाड़ी की यात्रा की है उसके मज़े भी आ रहे थे, लेकिन कहाँ सती प्रथा से बात शुरू हुई और कहाँ चली गई, यही शिवानी की लिखी कहानियों की खासियत है। अब यहाँ इसी तरीके से audio story मैं आपको हर हफ्ते सुनाती रहूँगी। हर फ्राइडे का इंतज़ार कीजिए, एक नई कहानी आपके नाम होगी। और यहाँ सुर संगम जिनका गूगल अकाउंट है, उन्होंने youtube पर मुझे लिखा था कि उनको शिवानी की कहानी चाहिए। प्लीज़ मुझे बताइएगा कि आपको कितना मज़ा आया। और यहाँ youtube पर मेरे साथ हैं तो प्लीज़ SUBSCRIBE पर क्लिक ज़रूर कीजिए और bell icon पर भी प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। K A L I N D I B A D O L A, Kalindi Badola है मेरे चैनल का नाम। और Facebook पेज है मेरा कालिंदी बडोला के ही नाम से, Instagram पेज है कालिंदी डॉट बडोला। तो सब जगह SUBSCRIBE करिए, LIKE करिए, FOLLOW करिए और आगे शेयर करिए ताकि हमारी कम्युनिटी बढ़ती रहे और स्टोरी टेलिंग की ये जो दुनिया है हमारी, उसमें एक बस अलग अंदाज से मैं और आप मिलते रहें। सती, Kumaon ki mitti से जुड़ी शिवानी यानी गौरा पंत की लिखी कहानी, कालिंदी बडोला की जुबानी। Sati, a masterpiece written by Shivani, narrated as an audio story by Kalindi Badola.